स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों लमसम निवेश करने के लिए आपके पास वैसे कई विकल्प मौजूद होते हैं। ज़्यादातर लोग अपने पैसे को बैंक एफडी में निवेश करते हैं लॉन्ग टाइम के लिए, या फिर अगर आप लमसम पैसे निवेश कर रहे हैं तो बहुत सारे लोग एलआईसी की स्कीमों की तरफ भी रुख करते हैं, या फिर बहुत सारे लोग बॉन्ड्स या फिर गोल्ड में भी निवेश करते हैं। या फिर दोस्तों आपके पास एक और ऑप्शन होता है जहां पर आप कम से कम लमसम पैसे निवेश करके लॉन्ग टाइम में कंपाउंड इंटरेस्ट रेट के हिसाब से अपने पैसे को कई गुना तक बढ़ा सकते हैं। दोस्तों ऐसा ऑप्शन आपको मिलता है इस वक्त Mutual Funds स्कीमों का। अगर पिछले कुछ सालों की बात की जाए तो लोगों का रुझान Mutual Funds स्कीमों की तरफ काफ़ी ज़्यादा हुआ है। ऐसा इसलिए है क्योंकि Mutual Funds स्कीमों ने एफडी के मुकाबले तीन से लेकर चार गुना तक ज़्यादा रिटर्न दिया है और जो लोग लॉन्ग टाइम के लिए अपने गोल को पूरा करने के लिए निवेश करना चाहते हैं उन लोगों ने Mutual Funds स्कीमों से काफ़ी तगड़ा पैसा कमाया है। दोस्तों यही वजह है कि अगर आप आज भी Mutual Funds स्कीमों की तरफ थोड़े पैसे पे निवेश करके लॉन्ग टाइम के लिए अपने गोल को पूरा करना चाहते हैं तो यहाँ पर Mutual Funds में आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिल सकता है। आज हम आपके लिए एक ऐसा ही लमसम इन्वेस्टमेंट plan लेकर आए हैं Mutual Funds का, जहाँ पर आप मात्र एक लाख रुपए का निवेश करके अपने लिए दो करोड़ तैंतालीस लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये फंड उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा जो अपने गोल को पूरा करना चाहते हैं। उन्हें कोई घर खरीदना है, कोई गाड़ी खरीदनी है या फिर बच्चों की हायर एजुकेशन के लिए वो अभी से एक निवेश plan करना चाहते हैं और उनके बच्चे अभी छोटे हैं और उनके पास निवेश का एक काफ़ी लंबा वक्त है जहां पर वो अपने थोड़े पैसे निवेश करके रख सकते हैं। तो दोस्तों वो लोग इस फंड के अंदर एक लाख रुपए से ही करीब ढाई करोड़ रुपए यानी दो करोड़ तैंतालीस लाख रुपए तक का फंड बना सकते हैं। इस वीडियो में इस फंड का पूरा रिव्यू करेंगे और कैलकुलेशन के साथ समझेंगे कि कैसे यहाँ पर आपको दो करोड़ तैंतालीस लाख रुपए का फंड मिल सकता है। उससे पहले दोस्तों हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं फंड के रिटर्न की। तो एनुअली रिटर्न फंड का काफ़ी बढ़िया है 18.72% का, जबकि अगर हम पिछले पाँच साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न काफ़ी अच्छा दिया है 10.24% का। पिछले तीन साल का फंड का रिटर्न और अच्छा है 23.58% का, जबकि अगर हम बात करें पिछले छः महीने की तो फंड का रिटर्न 9.35% है। दोस्तों Mutual Funds की एक ऐसी scheme है जिसने लगातार काफ़ी शानदार रिटर्न दिया है और फंड का नाम है UTI mid cap fund direct plan growth. दोस्तों यहाँ पर जो भी पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर जो मिड कैप कैटेगरी के स्टॉक्स हैं उनके अंदर पैसा निवेश किया गया है। यही वजह है कि इस फंड ने भी जो रिटर्न दिया है ऑल टाइम में काफ़ी अच्छा दिया है, क्योंकि दोस्तों मिड कैप कैटेगरी के जो स्टॉक्स हैं उन्होंने भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है और आने वाले टाइम में भी मिड कैप सेक्टर के अंदर आपको एक अच्छी ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है लॉन्ग टाइम के अंदर।
दोस्तों, Mutual Funds के अंदर भी आप लमसम बिल्कुल बैंक एफडी की तरह एक बार पैसे निवेश करके अपने लिए एक अच्छा फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर फंड साइज़ की, तो लोगों ने 7,230 करोड़ रुपए इस Mutual Funds scheme के अंदर निवेश किए हुए हैं। फंड की रेटिंग की बात करें तो थ्री है। अगर हम एनएवी की बात करें यानी नेट एसेट वैल्यू की, तो यह है टू हंड्रेड थ्री रुपीज़, यानी कि आप जो पैसे निवेश करेंगे और दोस्तों जो भी एनएवी का प्राइस होगा इसके हिसाब से ही आपको यूनिट अलॉट की जाएगी और इसी पर आप प्रॉफिट या लॉस ट्रैक कर सकते हैं। अगर आपके पास लमसम भी ज़्यादा पैसे नहीं हैं तो आप हर महीने के आधार पर मात्र पाँच सौ रुपये एस आई पी से भी निवेश स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर होल्डिंग एनालिसिस की, तो इक्विटी के अंदर 96% पैसा यूज़ किया गया है, कैश के अंदर 3.1% और डेट के अंदर भी 0.2% पैसा यूज़ किया गया है टोटल फंड साइज का। दोस्तों, अगर बात की जाए यहाँ पर इक्विटी सेक्टर लोकेशन की, तो अदर सेक्टर के अंदर 19% पैसा यूज़ किया गया है, फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर 16.7%, ऑटोमोबाइल्स के अंदर 13.8%, कैपिटल गुड्स के अंदर 10.8%, कंस्ट्रक्शन सेक्टर के अंदर जो स्टॉक्स हैं वहाँ पर 9.3%, हेल्थ केयर सेक्टर के अंदर भी करीब 9%, केमिकल सेक्टर के अंदर करीब 8%, सर्विसेज में करीब 6.7% और टेक्नोलॉजी के अंदर भी 6% पैसा यूज़ किया गया है टोटल फंड साइज का। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर होल्डिंग की, तो टोटल 71 स्टॉक्स हैं जहाँ पर पैसा निवेश किया गया है। टॉप होल्डिंग में Tube investment, Cholamandalam, the Federal Bank, Shriram Finance, PI industry, Bharat Forge, Corp Asia Bank. दोस्तों, इस तरह के टोटल स्टॉक्स हैं जहां पर पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों, अगर बात की जाए यहाँ पर एक्सपेंस रेशियो यानी इस Mutual Funds के खर्चे की, तो ये भी कम है 1.01% का। दोस्तों, जो पैसे आप निवेश करेंगे और जो एक्सपेंस रेशियो होगा, ये पैसे काट कर ही आपको करंट एनएवी के हिसाब से यूनिट अलॉट की जाएगी, जो भी उस वक्त प्राइस होगा एनएवी का। एग्जिट लोड की बात करें तो 1% है। अगर आप एक साल से पहले पैसा निकालते हैं तब टैक्स की बात करें तो 15% का टैक्स होता है अगर आप अपने पैसे को एक साल से पहले निकालते हैं तब। लेकिन अगर आप एक साल के बाद पैसा निकालते हैं तो यहाँ पर आपको एलटीसीजी का चार्ज होता है 10% वो देना होता है अगर आपका प्रॉफिट 1 लाख रुपए से ज़्यादा है एक साल के अंदर तब। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर फंड मैनेजमेंट टीम की, तो इस फंड को अंकित अग्रवाल 2019 से मैनेज कर रहे हैं। अगर uti mutual fund house की बात की जाए तो दोस्तों लोगों ने इस Mutual Fund हाउस के साथ करीब 2,23,499 करोड़ रुपए का निवेश किया हुआ है अलग अलग स्कीमों के अंदर। फंड हाउस की रैंक इंडिया में है 8 नंबर पर और स्टार्ट हुआ था 2002 में fund house UTI mutual fund house. दोस्तों, अगर आप लमसम इस फंड के अंदर 1 लाख रुपए का निवेश करते हैं और यहाँ पर रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस फंड से 17% आने वाले टाइम में। अगर आप लगातार 5 साल तक इस पैसे को इस फंड के अंदर निवेश करके रखते हैं तो इस पर एस्टिमेट रिटर्न आपको मिलेगा 1,19,245 रुपये का, यानी कि 5 साल के बाद आपके पास होंगे 2,19,245 रुपये। अगर आप दोस्तों इस पैसे को इस फंड के अंदर 10 साल तक निवेश करके रखते हैं तो 1 लाख रुपए पर आपको एस्टिमेट रिटर्न मिलेगा 3,80,683 रुपये का, यानी कि आपके 1 लाख रुपए बढ़कर 10 साल में हो जाएंगे 4,80,683 रुपये। अगर आप दोस्तों इस पैसे को इस फंड के अंदर 15 साल तक निवेश करके रखते हैं तो इस पर एस्टिमेट रिटर्न आपको मिलेगा 9,53,872 रुपये का, यानी कि 15 साल के बाद आपके पास पैसे होंगे दस लाख तिरपन हज़ार आठ सौ बहत्तर रुपये। दोस्तों इसी तरह इस पैसे को इस फंड के अंदर अगर आप 20 साल तक निवेश करके रखते हैं तो इस पर एस्टिमेटेड रिटर्न आपको मिलेगा बाईस लाख दस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये का, यानी आपके एक लाख रुपये बढ़कर 20 साल में हो जाएंगे तेईस लाख दस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये। अगर आप दोस्तों लगातार 25 साल तक इस पैसे को इस फंड के अंदर निवेश करके रखते हैं तो इस पर एस्टिमेटेड रिटर्न आपको मिलेगा उनचास लाख पैंसठ हज़ार सात सौ तिरासी रुपये का और आपके एक लाख रुपये बढ़कर 25 साल में हो जाएंगे पचास लाख पैंसठ हज़ार सात सौ तिरासी रुपये। अगर आप दोस्तों और 5 साल यानी कि करीब 30 साल तक इस पैसे को इस uti fund के अंदर निवेश करके रखते हैं तो एक लाख रुपए पर आपको एक करोड़ दस लाख छः हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये का एस्टिमेटेड रिटर्न मिल जाएगा, यानी 30 साल के बाद आपके पास होंगे एक करोड़ ग्यारह लाख छः हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये। इसी तरह दोस्तों अगर आप 35 साल तक इस पैसे को इस फंड के अंदर निवेश करके रखते हैं तो इस पर एस्टिमेटेड रिटर्न आपको मिलेगा दो करोड़ बयालीस लाख पचास हज़ार तीन सौ सैंतालीस रुपये का, यानी आपके एक लाख रुपये बढ़कर 35 साल में हो जाएंगे दो करोड़ तैंतालीस लाख पचास हज़ार तीन सौ सैंतालीस रुपये। तो दोस्तों ये फंड उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, अपने गोल को पूरा करना चाहते हैं लमसम निवेश करके। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो हमें ज़रूर बताएं। अगर आप Mutual Funds के अंदर निवेश करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको डीमैट अकाउंट की ज़रूरत होती है। अगर आपके पास पहले से कोई डीमैट अकाउंट है तो उससे भी आप Mutual Funds के अंदर निवेश कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो हमने नीचे लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में आप स्टॉक का, उस पर भी आप क्लिक करके अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा के इस Mutual Funds के अंदर निवेश स्टार्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।